मतलब कि इतनी सारे चीज़े हैं फार्मर को करने के लिए फार्मर फसा है बस तमाटर सिमला अंगुर गन्ना अचकल मल्टी क्रॉपिंग का जमाना है एक क्रॉप आप 12 साल लेना बहुत भी रिस्की हो गया है क्योंकि कब चिस्टीज का रेट कम ज्यादा हो सके क्यिन हैं देखिये हमारे यहां का महराष्ट का क्ला impacto हो यहां पर अर्जा क्लाइमें यहां पर यहां इस आप्ल का भी राइभी और अब वसकिक खे़िते करगे हैं कि विस्में पूरा इस्तमाल चार साल तक आप विसमें पूर खीति कर सकते हैं। तो अभी it island mango का पेड़ इतने है यह वराइटी है यह किसी के बालकनी में भी आ सकता है गम्लों में कि यह क्या है ATM Thailand यह अल्ट से कभी वैसे निकाल सकते यह आम की वराइटी है जो कभी भी साल भर में अपने को फ्रूट में ख़जाना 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 दोस्तो आज हम है ख़जाने के ख़दान में दोस्तो देरादुन क्रिकेट ग्राउंड हो या ग्वाटी हो या पूने का बालेवाडी का फुटवाल का ग्राउंड हो सारे के सारे इसी ख़दान से या इसी ख़जाने से बने हुए हैं आज का वीडियो बहुत ही कमाल को अने वाला है, क्या आपने सफेज जामुन सुना है, सफेज चंदन सुना है, मिलिया डूबिया सुना है, यह बहुत सारे medicinal plant हो, चाहिए आपका खेती हो, घर हो, गार्डन हो, सब जगा पे ये खजाना काम में आने वाला है, तो आज हम हैं ए एक जगा पे सेकडो चीज़े, जी हां मिलने वाली आज की इस वीडियो में आपको, जैसे की सिंपल एक्जामपल देता हूँ, बुठके नार यहाँ पे लिखा, इसको डॉर भी बोलते, यानि की नारियल का पेड़ छोटा रहेगा और सेकडो इसमें नारियल लगे होंगे तो ऐसी सेकडो वराइटीज आपको देखने को यहाँ पे मेलेगी, चाहे वो अनार हो, अमरूत हो, आम हो, एक मैं आपको बहुत ज़रूरी सोल बताता हूँ, फार्मिंग का, कि अगर आपका मदर प्लांट अच्छा है, तो आपकी फार्मिंग अच्छी, इल्ड अच्छी किस से फाइदा हो सकता है, तो बहुत सारा एजुकेशन इस वीडियो से एजुकेट हम करने वाले हैं, और इस संकेत नरसरी में हम जहां पे आएं, उनके जो ओनर हैं, उनके साथ में पूरा का पूरा टूर करेंगे, उनके फार्म पे भी जाएंगे, क्योंकि उन्होंने हिम नमस्ते किसान भाहियो, मैं विकरान काले, और मेरा ये नरसरी और हर्टी कल्चर का बिजनेस है, और ये हमारा पारंपारिक बिजनेस है, लग बग नाइंटीन इटीश से नरसरी में हम काम करते हैं, मेरे पिता जी ने शुरुआत की थी और आगे अंकल और हमारा पुरा है लेगसी चल रहा है, तो इसमें हमने अलग-अलग sections किये है और इसके अलावा हमारे farms है, जिसमें हमारे Mother Plants है, जिससे हम plant बना के, किसानों को नरसरी है वो आपके खेत नीग प्लांट्स है, जी, हमारे फ़ेल हो जामुन हो, सब इप्लांट्स है, लगबख 40 ऐकर में हमारे Mother से हमारा परपस ही है कि मदर प्लांट से ही अच्छा इल्ड आता है तो उससे अपन ब्रीड बना के फार्मर को दे और यहां पे दस एकर में नरसरी का सेलिक दस एकर में हैं और चालिस एकर में हमारा मदर प्लांट का अच्छा मुझे एक चीज़ बताइए कि अभी किसान जो है वेज़िटेबल बहुत लगा रहें दस एकर फाम है तो खाली वेज़िटेबल सी लगा रहें तो आपका कहना था कि वहां पर उन्हें थोड़ा सा होडिक करने चाहिए तो क्यों करनी चाहिए उससे क्या फाइदा है देखिए वेज़िटेबल की खेती कम टाइम के लिए होती है और इसमें अनिस्चित्ता है बहुत है तो कुछ जमीन हम उसके लिए जरूरी रखना चाहिए बट कुछ लांग टम के हिसाब से हमने होटी कल्चर मे हो सकता है आपका कहना है कि दोस्तों इनका कहना है कि होटी कल्चर में क्या होता है आपको बार-बार जुताई करने के जोरत नहीं है बार-बार मलचिंग ट्रीपरिगेशन तार बास लेबर चाहिए नहीं साल में एक बार पर उसको लगा देना और साल में थोड़ा- लिए आम कि साल भर में अपने को अपंधार के साल भर में में सकता है क्योंकि चलते रहता वह चलते रहता है तो यह किसानों को तो अगर फ्लांट खरीदना हो यह थाईलेंड है ना थाईलेंड वराइटि कितने का एक प्लांट मिलता है यह चोटा साइज का अगर ले तो लगबख 60-80 रुपए तक प्लांट मिलता है तो ऐसे मैंगो में आपको अभी लेटेस में जो ट्रेंडिंग में वराइटि चल रह है और इसका भी अपना घर का मदर प्लैंट लगाया है तो इसको काफी कलर और रेट अच्छा मिलता है फिर उसके बाद थाइलेंड मैंगो हो गया फिर उसके बाद यह जो अलग-अलग वराइटी से वन्राज हापूस यह सभी अलग टेस्ट और अलग वह एंविर्मेंट में फ्रूटिंग देने वाली वराइटी तो आपके दस एकर में यह वाला सेक्षन जो है पूरा होटी कल्चर तो यहां पर आपके पास कौन कौन सी जो प्रियोटी से जो हमारे महाराश्ट हो या मध्यपरदेश राजिस्तान गुजरात पूरे इंडिया से वीडियो भी देख है चिकू है पीर पीच प्लम कीवी एप्रिकॉट यह सभी जो हॉट क्लाइमेट में आने वाली एप्रिकॉट भी है कीवी भी है जी जी और वाप्रे मतलब इतने सारे वराइटी आपके पास जो लेटेस में भी चल रही हमने पहले अपने खेत में लगाए है और उसके आईरुवेधिक मेदिसमिल प्लांट से जी जैसे कि यहां पर यह कौन सा यह पान फूती है इसको जब पेट की जो भी बीमारिया होती है इसका प्लांट का अर्क निकालके अगर इसका काड़ा पी ले तो बहुत सी बीमारिया पेट की कम होती है जो कीड़नी स्टोन में बहुत बढ़ गये हैं तो इसका लीफ हर रोज दो लीफ खाने से भी अपना शुगर लेवल मेंटेन हो सकता है हर घर में होना चाहिए और लॉंग टम में अगर करना चाहे तो लकडे की खीती जो वन शेती बोलते हैं उसमें भी फार्मर को द्यान देना जिनके पास ज्यादा बैंबू है यह सभी जंगली खीती अनस्पती में मोड़े जाते हैं तो इसका एक साथ उत्पन आता है और इसको खर्चा कम है जैसे कि सिटी में हमारे किसान भाई बहुत जौब के लिए रहते हैं नोकरी के लिए रहते हैं तो गाउं में उनकी जमीन पड़ी रहती है लेकिन हमारी जो किसान भाई यह वह इस पर ट्रस्ट कैसे करें कि हाँ यह अच्छी वराइटी है और आप सफेच चंधन बेच रहे तो यह प्रॉपर है इस पर कैसे विश्वास करें लोग सबसे पहली बात तो मैं यह कहना चाहूंगा कि हमारा नरसरी महराश्टर शासन से रजिस्टर है और अभी हमें एनेजबी केंदर शासन की जो सौंस्ता है होटी कल्चर उसकी भी माननेता मिल गए बढ़ी है तो उनकी टीम ने आके पहले हमारे सब मदर प्लांट को देखके ही हम यह सर्टिफिकेशन दिया है बढ़ी है दोस्तों हम आपको यहां पे फल या अब कुछ दिनों पहले हमने वीडियो शूट किया था लोग मुझे पूछरे भी रहे थी कि प्लांट कहां से मिलेंगे तो आप से मिल सकते हैं हमारा घर का मदर प्लांट है और वही हम ग्राफ्टिंग करके बनाते हैं दोस्तों मैं क्या करता हूं आपको कमेंट सेक्शन मे नहीं आपको मैं यहां पे नंबर डाल देता हूं इस नंबर पर कॉंटेट कर सकते हैं आपको जो भी यहां पर नर्सरीज चाहिए या जानकारी चाहिए आप बेशक इनको कॉंटेट कर सकते हैं हमारी बात ट्रस्ट की हो रही थी कि आपने कुछ देर पहले मुझे बताया कि आपने क्रिकेट जो ग्राउंड से उनका भी प्लांट्स लगाए है या या आपने एक और चीज बताई कि समरुद्धी जो महमार गें उसके साइड के भी प्लांट्स लगाया है तो यह कैसे पॉसिबल हुआ यह सारी बड़ी बड़ी चीज़े देखिए यह तो एक रात रैंड्सकेपिंग पुना के फर्गूशन कॉलेज से हुआ है प्रॉपर सीखना जरूरी है क्यूंकि आजकल हर एक चीज में डिटेलिंग है फारमर भी बहुत अपडेट हो गया है वह भी बहुत से सवालों के साथ आता है तो हमारा होमवर्क होना भी जरूरी है यह जरूर होता है यहां पर सबसे बड़ा रोल नरसरी वाले का आता है अच्छा फाइदा होता है और उसके इल्ड में भी अच्छा फाइदा होता है तो यह बहुत वेस्ट चलता है मैंने देखा कि आपके नरसरी काफी मतलब हाईजिनिक हैं साबसुतरी हैं एक में किसान के एंगल से कि पूचना चाँगा कि किसान भाई हमारे क्या होता है कि नरसरी में बहुत ज्यादा फस्क जाते हैं यहां पर लेने जाते हो जाते हैं नाम एक बोलते थमाएक देते हैं किसान की दिक्कति कैसे oggi बहुत सारे मार्केट में लोग जो लाखों करोडों बनाते हैं बेचते हैं तो किसान एक नर्सरी कैसे पहचाने कि यह अच्छी है और इसको हमें लगाना चाहिए देखिए सबसे में चीज तो वही है कि यह पौदा जो बना है वो कहां बना है यह अगर यह नरसरी में बना आये तो इसका मदर प्लांट कहा है अगर यह किसान ने फिगर आउट याने कि आपके खेत में जो प्लांट लगा है उसकी डंडी कट करके लाते हैं और फिर वो ग्र आनार में हमारे पास तीन वराइटी यह बर सबसे चलने वाली वराइटी यह सिंदूरी भगवा जिसको आज हमारे रहता मार्केट में उच्छा आट सो रूपया किलो का दाम साथ नीज में देखा मेले आट सो रूपय केज़ी की साफ से हमारे मदर प्लांट है और उसके सारी है बड़ी है तो यहां पर मैंने यह सेक्शन कौन सा है थोड़ा बताई अभी देखिए पहले अभी किसान भी अपडेट हो गया है चोटे पाउदे लगाने और टाइम डालने में उसको काफी यह होता है तो लोगों को अभी रेडी बड़े पाउदे भी चाहिए होते है तो यहां पर नर्सरी का बहुत बड़ा रोलाता है यह किस चीज का यह अभी कठल है यह कठल का कापा वरेटी है जो गमलेस वरेटी जैक फ्रूट जैक फ्रूट और यह जहां पर पानी रुखता देए ऐसी जमीनों में लगा आपने इतना बड़ा पहले कर दिया है कि अ ऐसे अधे और यहां आज अधेती बहुत कीफायती खेती आज मानी जा रही है इसमें जो मैंटेनस कोस्ट वह बहुत कम है और तीन स्रे साल शुरू होने के बाद यह हर साल में एक बार इल्ड आपको मिलते ही जाता है मतलब कि इतने सारे चीज़ें हैं फार्मर को करने के लिए और फार्मर फसा है बस तमाटर सिमला अंगुर गन्ना मेरे एकर किसी फार्मर को दस एकर की जमीन तो वो द नंढ गर कम से कम जो है फल की खेती करें एक दो कर कमसे कम लॉंग टर्म यानि की चंदन की खैती जामुन कि खेती करें मिल नुक बेख सकते dio के लृत क्रॉपिंग का जमाना है एक क्रॉप आप बंदरा साल लेना बहुत ही रिस्की हो गया है क्योंकि कब इसका रेट कम जादा हो सके तो यह सब चीजे दो एकर चार एकर में अगर करेंगे तो सबसे दुरूरी क्या है कि जो आप बांबू कर रहे हैं या मिले डूबया कर उसमें स्पाइसिस भी ले सकते हैं उसमें इंटर क्रॉपिंग तीन चार साल पूरा आप ले सकते हैं कितनी बड़ी चीजे दोस्तों देखिए बहुत ही उम्मदा जानकारी हमें मिल रही है इस वीडियो को जो हर एक किसान भाईयों तक हर एक सिटी में हर एक जगा पर आप शेर कर ढूदेखते हैं क्योंकि यह भी हमारे इक फार्मिंग का एक हिस्सा है तो यह कौन सा सेक्षण है डिटल बताई है यह हमारा इंडोर सेक्षण है किसान भाई तो प्लान्ट्स पेड़ पाउड़ों में रहता है पर जो हमारे सीटी के भाई लोग है उनके घर तो उनमें भी कुछ पेड़ पवदों की जरुत होती है अक्सिजन मिलने वाली इतने भी सेगड़ वराइडिस होती है इसमें भी बहुत सारी इसमें सब पांसो वराइडिस होती है लगबग तो इसको इंडोर प्लांट्स के लिए यूज होता है यह यह पीस लिली वोलते हैं मेरे पास था होटेल इंडस्ट्री हो गया यह ओफिसेस हो गए और यह सब चीजे वहां काम आती है और यह वाला सेक्शन किस चीज के लिए आपने बनाया थोड़ा डिटेल बताईए यह जो आउट्डोर प्लांट्स है जो डिवाइडर में लगते हैं पार्क्स में लगते हैं जैसे सब्सक्राइडर में यूज होने वाले सभी फ्लावरिंग और प्लांट्स शरब प्लांट्स बोलते हैं यह उसका सेक्शन है अब हम क्या करते थोड़ा सा आपका पीछे का सेक्शन पूरा देखते हैं उसके बाद सीधा हम चलते ग्राफिटिंग के फांपे अच्छा तो य यह काफी अच्छे दामों में मिखता है और इसको यह यह स्पाइसे की खीती में ज्यादा मेंटेनंस होता नहीं है मतलब यह सारे प्लांट्स तो आप खेती भी कर सकते हैं और हमारे जो इंडिया में घर में सीधा लगा के भी उसका रियोस के के टेरी में कूकिंग में इस् सबजी में बिरियानी इस्तमाल होता है तो इसके लिए हम मेरा भी सिदेशन ने हम यहाँ से किसान मिलक इंटीघ्रेटीड टर्मिन करतें तो क्या एक गारी बहुरने के लिए तक जाने के लिए उतना अगर यह मिलता है तो उसका प्रोडक्शन कॉस्ट कम हो जाता है अगर मैं अम्रूत की खेती कर रहा हूं अकेले पांच एकर तो कर नहीं सकता है उतना खेत हैं हमारे इंडिया में पर किसान जो है डाही एकर का मैक्सिमम लिमिटर उतना एवरेज खेती है सभी को तीन किसान इकटा हैं कि तो साड़े साथ एकर जमीन हो जाएगा उसमें जब हरुष्टिंग होगा कम सकम एक गाड़ी तो मार्केट में भेज सकते हैं और जो व्यापारी भी आता है वह एक जगह फिर इतना देखने के लाउसमें क्या होता है यूमिडिटी का बहुत जín ड्रोटा है प्लांट 29 ensuring के बाद जो पोर खुलते हैं यूमिडिटी की वजह से खुलते तो इसलिए पॉली है उसमें ग्राफ्टिंग अच्छे से होती है और फिर प्लांट का ग्रोथ उज Yani यहां पे टीवाति के मैश apert होती है वह हम देखेंगे अभी जैसे यह जो सीजन है यह जामून के ग्राफ्टिंग का सीजन बहुत अच्छा है तो यहां पर कैसे हो रही है तो यह नीचे जो है यह रूट स्टॉक है यह जो देशी बीज होती है वह आपने डाल के जो पौदा उखता है और जो वरैटी का ह कर दिया है उसके बाद यह और यह मैच होना चाहिए इसके लिए दोनों तरफ से कट करते हैं और फिर यह जो पौलिटीन पेपर है प्लैस्टिक का ग्राफ्टिंग के लिए खाज यह यूज होता है क्योंकि इसमें स्ट्रेंथ अच्छी होती है तो जल्दी से अटैच हो ज पीज़े कर रहते हैं इसे का लगाविज हो जह सकता है और यह काफी दिनों से प्रैक्तिस होने के बारद यह उस कितने बराबर आते होंगे इनके जामून में वैसे सक्सेस कम मिलता है फिर भी जनरली 80-90 परसेंट का ग्राफ्टिंग सक्सेस हमें मिलना चाहिए किस इसका ग्राफ्ट किया यह अभी सिताफल है अब यह सेट होके पौदा रेडी हो गया है यह बिचने के लिए यह फार्मर खेत में लगाए करनी है और यह ग्राफ को भी आप चीर सकते हैं काफी इंट्रेस्टिंग दोस्तों आपने लाई आज देखा होगा की ग्राफ्टिंग कैसे होता है वह भी पर ग्राफ्टिंग कैसे होता है इतने बड़े नरसरी में तो चलिए अब सीधा यहां से चलते हमारा जो यह जो इतनी सारी चीजे दोस्तों आज मैं आपको दिखा रहा हूं इतना खजाना इतना भंडार इसमें से आपको क्या पसंदार है कमेंड करके मुझे आप जूरु बताइएगा ग्राफ्टिंग के बाद जो ग्राफ्टिंग में मदर प्लांट जो ग्राफ्ट हो रहा है वह कैसे य जार एम 99 यह वरैटी आपने लिया यह लगबग इसमें से हमने 5-7 kg लिया है किलो में पांच फल है मतलब 25-20 फल दो साल में पेड़ पेड़ पर आ गये तो यहां पर मुझे बताईए आपल के कितने प्लांट है यह दो एकर में आपल का फार्म है हमारा नाइन बाइट वेल पे इसका प्लेंटेशन एक एकर में चारसो बीश फिड लग तो आपके नरसरी में जो आपल का ग्राफ्टिंग होता है वह यहीं प्लांट का अच्छा रहे तो ही इसका प्लांट का ग्रोथ अच्छा रहेगा और गैरेंटीड ब्रीड फार्मर को मिले इ इहां पर अलग-अलग बहुत सारी वेड़िज की जामुन हैं बगल में ने देखा है यल्द केना इतो वाईट श्यवाइड जामुन यह बहुत ही अच्छी समय salsाल में एक बार फल है और एस चीज और टेस्ट बहुत अच्छा है वो कैसे किलो बिखता है वो हमने 280 रूपया किलो बिखा है यह सबसे किसानों के लिए किफायती कम खर्चे में देने वाला साल में एकर में तो 4-5 लाग तो इसी निकल जाएगा अच्छे से निकलता है उसमें बहुत काम नहीं है और मेडिसिनल वहल्यू की वज़े से उसको काफी रेट मिलता है और उसका पल्पी बनता है जूस भी बनता है वाइन बन रहा है तो आपके पास मतलब अनार के भी मदर प्लांट है अनार अम्रूद आम सिताफल अच्छा और चिकू जामून और बाकी हमने एक्जोटिक आपको क्या लगता है कि अगर किसान ने होटी कल्चर के तरफ थोड़ा सा रुक अगर अच्छे खासा कर दिया तो क्या इंकम हो सकती है कि बहुत अच्छी इंकम हो सकती है और मैं तो कहूंगा हो रही है क्योंकि आजकल फूड प्रोसेसिंग का जमाना है आप देखते हैं मार्केट में मिलते है तो उसका रौ मट्रियल का सियांगा उसका रॉम ने यह प्रूट के पल्फ से आएगा फ्रूट इंड़े से एंड ऐसा होता है कि किसान को पैसा चाहिए तो आप सेकरो वराईटी बेच रहे हैं वह क्या हर जगा पर चलेगी या अलग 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 पहले किसान कोई पूछता है कि क्या करें तो हम पहले उसको उसका Soil का structure पूछते हैं। उसका Soil का structure के हिसाब से हम उसे suggestion देते हैं। कि आप यह crop लगाई है क्यूंकि हमारे यहाँ पे अलग-अलग टाइप की soil है और हमने अलग-अलग यहाँ पे experiment किये। तो हमें पता है थोड़ा बहुत और बहुत से किसानों का हमारे पास data भी है तो कहा क्या मिलता है कहा क्या अच्छी यह नहीं कि बंदा आम मांग रहा है तो तुर्य उसको दे दिया नहीं वह हमारा वह उद्देश है ही नहीं क्योंकि उसको उसका इल्ड आना जरूरी है आप तो हमें देख रहे हैं कि इसको अग्रो टूरिजम और मराथी में बोलते हैं शेती प्रसिक्शन जो बोलते हैं कि आग्रो टूरिजम बोले तो क्या होता है कि वहां पे खाना पीना मोच मस्तिकरो चले जा एक तूरिशम आजकल जो थोड़ा इंटरेटेंबेंट की तरफ जा नंतारा हैं वर हमें से ज्यादा इंफो तैन्मेंट में ज्यादा ईंट्रेस्ट है इंफिर मेचनल और इंट्रेटैनमेंट कोई मुनें करते हैं अगर मुलें लोग बन एक।ब इसको हम उसी एंगल से डेवलप कर रहे हैं जहां पर फसलों की जानकारी फल की जानकारी और जो आपने और यहां पर आएगा तो कुछ ले के जाएगा ले के जाना चाहिए बले आपने जो भी किया है छोटी-छोटी चीज़े काफी इंट्रेस्टिंग किया जैसे कि की साल बर फ्लारींग पेरेता है साल बर 125 यह फायदा यह होता है कि मद्य मक्कीय की जो खित में जरूरत होती यह यह in 설명 here फूल भी जो है काफी उनलग री भी किया है जैसे कि हम अगर क्या झालते हैं कि और यह बीच में लगा हुआ बीच नयगा और बीच सी शुरुवात में कहा था कि थैवान मैंगो भी यह थाइलेंड वराइटी है यह किसी के balcony में भी आ सकता है गमलों में आज कल लोगों को फ्लैट सिस्टिम में भी चाहिए और इसंट ever है जी इसका डॉर्फ वराइटी है दोस्तों यार यह बहुत ही अतरंगी चीज है कि इतना ही छोटा रहेगा और हार्वेस्टिंग में भी अच्छा बालकनी भी लगा सकते हैं और काफी कम जगा में यह अच्छा है और टेस्ट भी अच्छा है बहुत से आपने एक और कोई मै महिंगा हो महिंग रहते हैं अभी देखो यूट्यूब की बात है पर यहां पर इतना में एक लाक ने एक हजार रुपया किलो भी गया तो भी फार्मर को बहुत रम आजकल केसर का रेट देड़ सो रुपया किलो 200 रुपया किलो है उससे अंदाजा लगा एक हजार भी बढ़िया है एकदम मियाजाकी का मतलब लेक दो लाक रुपय तो भीकता नहीं होगा जूटी बोल रहे हैं लोग मुझे मेरे मन में तो कोई शंका आज रही नहीं क्योंकि मैंने आपके फार्म पे देखा कि किस तरीके से आप नरसरी बना रहे हैं कितनी वराइटी इतना सा में आप मुझे जरूर बताएगा और जो भी नरसरी की जानकारी पर चाहिए आपको सर का इमेल नंबर डिस्क्रिप्शन में स्क्रीन पे डाल दिया आप कभी भी कॉंटेक्ट बेशक कीजिएगा तो सर बहुत-बहुत धन्यवाद सभी किसानों को भी तो दोस्तों यार प् कितना बड़ा स्कोफ है तो प्लीज यार मैं दिल से बोलता हूं सबको इस वीडियो को धेर सारा शेयर करना और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब पका कीजिएगा मिलते एक और नेडिक साथ तब तक करते रही है मेनत क्योंकि वावर ह सब्सक्राइब पावरे